नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पुराना घर में कॉलम कैसे लगाना है, और इसको आप ये भी बोल सकते हैं कि Load Bearing Structure को FrameStructure में कन्वर्ट करना। मतलब जो घर ब्रिक के ऊपर है उसमें ना कॉलम है ना बीम है, उसमें हमें जो है कॉलम और बीम देना है। तो कैसे देना है, क्या देना सही है या उस घर को तोड़ करके फिर से नया घर जो है FrameStructure का बना दें। तो चलते हैं, हम आपको एक एक चीज़ जो है बारीकी से बताएंगे। ऑन साइट जहाँ पे ये काम हो रहा है वो भी दिखाएंगे हम। पूरा अच्छी तरीके से देखिए और समझिए कि आपको करना है या नहीं करना है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात आती है कि आपका घर जो बना हुआ वो कितना साल का है। अगर आपका घर 30 साल से नीचे है तब जा कर के आप अगर उसमें चाहते हैं Load Bearing घर को जो ब्रिक के ऊपर है उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं FrameStructure में, कॉलम और बीम दे सकते हैं। यानी तो जो घर आपका 50 साल से ज़्यादा हो गया है उसमें तो आप बिल्कुल मत कीजिए, उस घर को फिर से तोड़ करके, पूरा तोड़ करके फिर वहाँ पे नया बना दीजिए। हाँ, जब भी अगर आप ऐसा करते हैं तो इसमें आप, हम आपको वीडियो में ले चलते हैं और दिखाते हैं। तो जब भी आप करेंगे तो आप कोशिश ये कीजिए कि, कि हमेशा जो है किसी अनुभवी इंजीनियर चाहे आर्किटेक्ट के संपर्क में आकर के तभी ये काम शुरू कीजिए। और इसमें जैसा कि आप पुराना घर के दीवार को काट करके फिर उसमें कॉलम डाल रहे हैं, उसमें सेफ्टी को भी ध्यान में रख के चलना है। ऐसे आप नहीं कीजिएगा, जिससे अगर ऐसे ही बिना सेफ्टी को बिना देखे हुए आप दीवार को काट दीजिएगा तो हो सकता है कि दीवार पूरा गिर जाए, ऊपर से छत भी गिरने की चांस होती है। तो इस इसलिए है आप किसी अनुभवी इंजीनियर से ही संपर्क करके आपको ये घर बनाना। और आपको बता दूं कि ज़्यादातर पहले जो है Load Bearing का घर बनता है, ज़्यादातर वो जो है 9 इंची के दीवार पे बनता, 15 इंची की दीवार पे बनता था। तो अगर उतना है तो, तो ठीक है, लेकिन अगर 9 इंची पे ही था तब तो जो है आपको और इसमें सावधानी बरतनी पड़ेगी। पूरी बारीकी से जो है ध्यान में रखते हुए आपको आगे चलना पड़ेगा। इसमें आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इसमें सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि हाँ भाई, कि हम जो कॉलम पिलर डाल रहे हैं और रूम का क्या साइज़ है उसके हिसाब से कहाँ कहाँ मुझे डालना। और ज़्यादातर कोशिश ये रहता है कि भाई रूम के चारों कोना में लोग डालते हैं, ये भी ध्यान में रखना है। और कोशिश ये भी देखना चाहिए कि 15 फीट से कोई भी कॉलम के डिस्टेंस ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर वैसा है, ज़्यादातर ये प्रॉब्लम कहाँ होगा, रूम का तो साइज़ तो आपका 15 फीट ज़्यादा होगा नहीं, ज़्यादातर होता है आपका हॉल का साइज़ में। तो हॉल, ड्राइंग हॉल का साइज़ कहीं 20 फीट कहीं अठारह फीट रहता है। उस सिचुएशन में आपको क्या करना है कि बीच में भी पिलर डाल देना है।
तो अब इसमें इसका तरीका क्या है, हम एक एक करके स्टेप बताएंगे। फिर से चलते हैं वीडियो में और देखते हैं क्या स्टेप है। तो सबसे पहले हम आपको बता दूं कि अगर आप ये करना चाह रहे हैं तो सबसे पहले जहाँ पे आप कॉलम आइडेंटिफाई कर लिए, जहाँ पे कॉलम आने वाला है वहाँ का जो है आप वाल काट सकते हैं। वाल काटने के लिए आप दो तरीका अपना सकते हैं। पहला है डायमंड कटर, या नहीं तो आप जो है हल्का हल्का चिपिंग कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा अगर प्रेशर से चिपिंग करेंगे तो हो सकता है कि दीवार क्रैक भी हो, हो सकता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो अगर दीवार अगर क्रैक हो गया तब तो उस दीवार को तो आपको पूरा ही हटाना और तोड़ना पड़ेगा। तो इसलिए तो जहाँ जहाँ कॉलम आ रहा है वहाँ पे आप जो है फुटिंग बना लीजिए, फुटिंग से आप रेनफोर्समेंट देकर उस कास्टिंग कर दीजिए, ठीक है। और उस दीवार को एक ही साथ कोशिश कीजिए नहीं काटने का, स्टेप बाय स्टेप काटिए। पहले कॉलम कास्ट कॉलम को कास्टिंग करते जाइए और उस हिसाब से आगे बढ़ते जाइए। हाँ, और लोग क्यों सोचते हैं, क्योंकि क्या है कि हाँ आपको ये भी देख ध्यान में रखना है कि बजट में भी कहीं ऐसा ना हो कि भाई कि तोड़ करके बनाने में मुझे ज़्यादा खर्चा पड़ जाए और उससे मतलब कि इस बिल्डिंग को तोड़ करके सिर्फ कॉलम हटा करके उससे अच्छा है कि पूरा डिसमेंटलिंग करके ही बनाने में कम खर्चा पड़े। ये आप किसी अच्छे अनुभव इंजीनियर अनुभवी इंजीनियर से संपर्क करके तभी बनाइएगा, ये आपको ध्यान में लेकर चलना है। और आप बात करते हैं, ये तो सिर्फ वाल कटिंग का हो गया, स्लैब कटिंग भी आपको जो करना है, स्लैब कटिंग के समय ध्यान रखना है क्योंकि स्लैब में आपको कॉलम का आ, को स्ट्रेंथ कनेक्शन करना है, उसके लिए आप स्लैब को जो है छत को कंक्रीट को तो तोड़ना है, उसको जो है डायमंड कटिंग से नहीं काटना है, नहीं तो सरिया भी आपका कट जाएगा, तो फिर कनेक्शन आप कैसे कीजिएगा कॉलम में। तो ये भी आपको ध्यान रखना, सिर्फ उसको चिपिंग कर दीजिए, उसका रेनफोर्समेंट जो है कॉलम में ज्वाइंट करके तब कास्टिंग कीजिए। अब ये भी है। और, और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि अगर आपके छत में बीम नहीं है तो तब तो और थोड़ा परेशानी हो सकता है। बीम के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि स्टेप बाय स्टेप जाना पड़ेगा और जहाँ पे आप अलग अलग करना पड़ेगा, मतलब ये कि पहले एक कॉलम से एक दूसरा कॉलम तक ऊपर वाला आपको ये ब्रिक हटा देना है, नीचे से सपोर्ट दे देना है। आपका सपोर्ट के लिए भी आप जो है एमएस का हमेशा इस्तेमाल कीजिए, बांस बल्ली का मत इस्तेमाल कीजिएगा। एमएस का इस्तेमाल करके जब आप उसमें सपोर्ट दे सकते हैं और उसके ऊपर जो है बीम कास्टिंग कर सकते हैं, लट जिसको हम लोग लटक बीम बोलते हैं, तब जा कर के होगा। और ऊपर से आपको जो थोड़ा सा स्लैब में होल करके उसको कर कंक्रीट आपको डालना पड़ेगा। थोड़ा सा जो है बहुत ही माथा पच्ची वाला जो है ये काम है, खर्चा भी आपका बढ़ेगा, चिपिंग से लेकर कटिंग से लेकर के पूरा अरेंजमेंट, मतलब फ्लोर आपका जो फ्लोरिंग होगा वो तो पूरा ही बर्बाद हो जाएगा, आपको फ्लोरिंग फिर से करना पड़ेगा। तो इसलिए हम ज़्यादातर लोग हमसे जो पूछते हैं कि सर क्या करें, कि दीवार को काट करके कॉलम डाल दें या कि फिर से तोड़ कर नया घर बना दें। हम उसको एक ही शब्द में बोलते हैं कि आप जो है घर को फिर से तोड़ करके डिसमेंटलिंग करके फिर से नया बना दीजिए, ऐसे में आपका ज़्यादा खर्चा पड़ जाएगा।
और तो ये तो हो गया आपका बीम। और आपको सीढ़ी का भी लोकेशन को ध्यान में रखते हुए सीढ़ी को फिर से तोड़ करके आपको बनाइए, बना सकते हैं। नहीं तो उस सीढ़ी में भी अगर आपको लगता है कि भाई कि ये सीढ़ी पुराना हो गया, कंक्रीट झड़ रहा है, उसको तोड़ करके फिर से बना दीजिए, नहीं तो उसी को जो है आप रहने दीजिए। तो ये भी ध्यान में रखिए। और कॉलम देने से पहले जो है स्टेप बाय स्टेप कॉलम को कास्टिंग कर दीजिए, एक मीटर डेढ़ मीटर तक जो है कास्टिंग कर सकते हैं एक बार में। लैपिंग भी ध्यान में रखिए। और कहाँ कहाँ पे जो है आपको कॉलम आ रहा, फिर ऊपर छत में भी आपको होल करना पड़ेगा जिसमें कॉलम जाएगा। तो ये और फिर उसके ऊपर रेनफोर्समेंट अगर कट गया है तो वहाँ पे एंकर फास्टनर से जो आप रेनफोर्समेंट को वहाँ पे ज्वाइंट कर सकते हैं। तो ये एक प्रोसेस है जो कि बहुत ही अच्छा तरीका है, आप कर सकते हैं। थोड़ा कंपेरिजन टू नया बिल्डिंग बनाने में थोड़ा कॉस्ट कम पड़ सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है। आप सबसे पहले कैलकुलेशन कर लीजिए और थोड़ा सा जो है रिस्की भी है। जैसा कि आप घर को देखने से समझ में आ रहा है कि पहले ये Load Bearing था, फिर इसको फ्रेम किया जा रहा है, थोड़ा रिस्की हो जाता है। तो ये सब ध्यान में रख के आगे चलिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देख करके आपको कुछ ना कुछ ज़रूर जानकारी मिला होगा। और अगर हाँ ये वीडियो आपको पसंद आया ज़रूर इसको जो है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह का वीडियो हम आप लोग आप लोग के लिए लाते रहेंगे। उसके लिए हमारे चैनलवा को तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल में एक बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट बस यही रहता है कि जब जब civil engineer deepak kumar कोई नया वीडियो आपके लाएगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन में दिखेगा। ठीक है दोस्तों, हाँ अगर अब भी कुछ अगर आपको डाउट है, कुछ भी कन्फ्यूजन है तो ज़रूर से ज़रूर जो है हमारे कमेंट में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, या ना तो मुझे आप डायरेक्ट व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। ठीक है, हम आपका वहाँ पे जवाब दे दूँगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।